तो जैपुर से बड़ी जानकारी आपको देदे आपको बता दे कि हीट एंड डन एक्ट स्ट्राइक से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट सामने आ रही है कमर्शियल वाहन संगठनों में मतभेत कुछ कमर्शियल वाहन संगठन जारी रखेंगे और ये कहा जोरा है कि कुछ स्ट्राइक अभी जारी ही रखेंगे तूरिस्ट कार संगठन के साथ कई वाहन चालक स्ट्राइक करेंगे और कुछ वाहन संगठन वे स्ट्राइक से बाहर थोड़ी देर में सबी संगठन फैसला ले सकते हैं जैपुर से ये बड़ी जानकारी कमर्शियल वहान संगटनों में अब मतभेद देखने को मल रहा है जादा जानकारी के लिए समधाता आसिफ हमारे साथ लाइप जुड़े हुए है उनी कारू कर लेते हैं आसिफ देखे अभी कुछ दुनों से जो तस्वीरे निकल करके सामने आई थी उसमें ये देखने को मला था कि हर्ताल देखने को मला था अब ये तस्वीरे निकल करके सामने आ रही है कि कुछ संगठन कह रहे हैं कि हम स्ट्राइक करेंगे और कुछ ने तो अभी यहाँ पर बात मान लिए क्या अपडेट अफिलाल और आपके बैग्राउंड में कुछ लोग नज़र आ रहे हैं बातशीत करिए शूति मैं इस समय कलेक्टेट सरकिल पे हूँ और रात को यह तैग किया गया था कि जो राजस्तान के 18 कमेशिल वहां संगठन है वो स्ट्राइक पर जाएंगे लेकिन कल शाम को रात को जो है सरकार के साथ दिली के अंदर को ट्रांसपोर्टर्स की बैठक हुई थी उसके बाद में कुछ संगठन कुईट कर गये थे क्योंकि इस कानून को लगबग अभी होल पर डाल दिया गया है ट्रांसपोर्टर्स की समस्याओं को सुना जाएगा लेकिन राजधानी जैपूर के अंदर अभी भी कुछ संगठन जो है वो इस पात पर आड़े हुए यहां कलेक्टेट सरकिल पर मौजूद है हम बात करते है उनसे हमारे साथ जो है वो टेक्सी असोसिएशन जो टूरिस्ट टेक्सी असोसिएशन उसके अध्यक्ष है दिलिप सिंग जी यह बताईए कि देर रात को जो दिली के साथ वार्ता हुई थी उसमें क्या हुआ था कि सारे जो है वो लगबग कुईट कर गये थे आप अभ सारा भी संग्ठन है सभी साथ में रहेंगे लेकिन रात को ग्यारा बजे केंदर सरकार के दौरा एक साल चली गई है और चाल के माद्यम से लोगों को कन्फ्यूजन के पेदा किया गया है कि हर्ताल जो आपका हिट एंड रन जो को उन्होंने धारा लगवाई थी वह एक्ट अंडरिस्केंडिंग पेदा कर दी। हमारे साथ में करीब 14 संग्ठन अभी है वे ट्विट करने का मतलब भी में रता है ना रात को ग्यारा बजे बाद में ऐसी अफवाए फेलाई गई कि सरकार ने जो आपका क्राइक्ट लागू हुआ था उसको रद कर दिया गया उसको वापस नीरत किया जा रहा है लेकिन सब्सकार वाले हम खुद खड़े है सारे के सारे ड्राइवर बंदू ड्राइवर एससेशेशन भी साथ में खड़ी है सारे संग्ठन वापस यह आगे की क्या रण नीती रण है आगे की रण नीती है आज एक दिन के लिए पूरी तरह से इसको बंद किया गया है अगर फिर कि इस कानून पर बातचीत ना हो इस कानून को बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर नजर आ रहे हैं और कौन-कौन से संग्ठन अभी इसमें शामिल है असिफ और यह भी कहा जो रहा है कि लगतार बातचीत का दौर भी चला लेकिन बात बंती हुई नजर नहीं आई शुति इस से पूछ लेते हैं आद दिलिप जी यह बताइए कौन-कौन से संग्ठन आपके साथ हैं उनका नाम बताइए कितने आप कह रहे हैं चोदा संग्ठन है हाजे चोदा संग्ठन आपके साथ हैं कौन-कौन से संग्ठन आपके साथ हैं हमारे साथ में मैजिक ओटो आ गए सजैबपूर सहर के अंदर चलने वाली मीनी बस आगई जो रेलवे इस ट्रैवर यूनियन है थीन संग्ठन बने वह सारे आगए हमारे जो टेक्सी यूनियन है वो आ गई इसके अंदर मेजी कोटों वाले ये सामने खड़े हैं मीनी बस वाले खड़े हैं ऐसे करके 14 संग्ठन ओला उबर वाली वो सामने गाड़ियां खड़ी हैं सब के सब जिन जैसे लोगों को वापस जानकरी मिल रही है सारे वापस ट्यूट करके हमारे साथ में आ रहे हैं ये शूती दरसल रात को जो कुछ घटना करम हुआ उसके चलते कुछ संग्ठन जो हैं इस स्ट्राइक से बाहर चले गए लेकिन इनका ये कहना है कि भले ही 18 संग्ठनों ने रा वाले इनके साथ हैं एरपोर्ट पे जो ड्राइवर्स काम करते हैं वो इनके साथ में जो प्रेटकों के लिए गाडिया चलती है टेक्सी एसोसियेशन है वो इनके साथ में है और रात को जो वारता हुई थी उसके बाद में जो है कुछ संग्ठन इस हर्टाल से बाहर चले गये थे आज इनका यह कहना जो 14 समिफन यहां पर मौझूद है कि यह बंद रखेंगे और आज रात को यह फैसला करते हैं कि कल जो है आगे की रणनीती क्या होगी शूती बिलकुल देखिए आसीफ जगह जगह से जो तस्वीरें निकल करके सामने आई उसमें देखने को मि खबर फिलाल राजधानी से सामने नहीं आ रही है कि किसी रूट को डाइवर्ट किया गया बल्कि मैं आपको बताऊं कि राजस्थान रौडवेस के हमडी नतमर डिडेल में साफ़ तौर राजस्थान रोडवेसं को राजस्थान रोडवेस के ड्राइवर्स को यह जाता है वो जाम अभी भी लग रहा है लेकिन कुछ संग्ठन जो हैं उनकी आप कह सकते हैं कि कुछ हजार गाडियां जो हैं इसके अंदर शामिल है क्योंकि ट्रैफिक और गाडियां बहुत ज्यादा है लिहाजा यह